The senior Indians के इस नए एपिसोड में आप सभी का स्वागत है। चलिए शुरुआत करते हैं हल्की फुल्की एक छोटी सी कॉमेडी से। अनूप जी फ्रॉम कोटा।
एक बार मेरी बीबी ने मुझसे पूछा, अगर मैं दो चार दिन ना दिखूं तो तुम्हें कैसा लगेगा? तो मैं बहुत खुश हुआ। मैं बोला, बहुत अच्छा लगेगा। फिर क्या था, बीबी सोमवार को नहीं दिखी, मंगलवार को नहीं दिखी, बुधवार को नहीं दिखी, गुरुवार को भी नहीं दिखी। फिर शुक्रवार को जब मेरी आँखों का सूजन कम हुआ, तब जाकर थोड़ा थोड़ा दिखी।
आइए अब देखते हैं एक सौ साल पुरानी ट्रेन जो स्टीम इंजन से चलती है और अभी भी कोलोराडो में चलती है। Hundred years old train with steam engine. जो लोग रिटायर्ड होते हैं वो काफ़ी हद तक फ्री तो होते ही हैं, किसी के फ़ोन के फ़ोन का इंतज़ार कर रहे होते हैं कुछ बातें करने को मिल जाए। तो जो लड़की प्रमोशन कर रही होती हैं कभी कभी फंस जाती हैं उनकी बातें सुनने में। चलिए देखते हैं छोटा सा वीडियो।
यस।
Sir very good morning मैं आपसे दिव्या बात कर रही हूँ पीएनबी से।
अरे दिव्या कैसी हैं आप? बहुत दिन बाद फोन किया। क्या हाल चाल है?
बढ़िया सर आप बताइए।
अब बहुत बढ़िया लंच वंच हुआ कि नहीं?
सर इन्वेस्टमेंट प्लान के रिगार्डिंग कॉल किया गया है।
अब छोड़ो पहले बताओ लंच वंच हुआ? पहले देखो पेट पूजा होनी चाहिए पहले कुछ बढ़िया खाना पीना होना चाहिए। काम धाम तो चलता रहेगा दिव्या। काम धाम तो ज़िंदगी भर एक बात सोचो कितने साल से काम कर रही हो? दो चार साल।
सर चार साल।
तो चार साल में काम खत्म हुआ? नहीं अगले चालीस साल भी खत्म नहीं होगा यार। शादी हुई कि नहीं तुम्हारी?
हाँ जी सर। नहीं सर।
अरे करो यार जिन चीज़ों में ज़िंदगी है उसको तुम लोग करते नहीं हो। खुद की भी ज़िंदगी फंसा रखी है लोगों की भी ज़िंदगी फंसा के रख Most welcome.
Okay sir thank you so much.
अब बातें करते हैं बुक्स की। तो इस बार मैं रिकमेंड करूँगा धर्मवीर भारती की Gunaho Ka Devta. बड़ी अच्छी बुक थी और ये आपको मिल जाएगी अमेज़ोन पे two sixty less ten percent two thirty four में। बड़ी अच्छी बुक है, ज़रूर मंगाइए। धर्मवीर भारती की Gunaho Ka Devta. अब बारी है फ़िल्मों की। जय जय भाई ठाकर इस बार बातें कर रहे हैं Do Roti 1957 में आई थी उस फ़िल्म के बारे में। तो चलिए सुनते हैं Do Roti 1957।
नमस्ते मित्रों। बुराई अच्छाई, एविल वर्सेस गुड, ये जो थीम जो है ये बरसों से कहानियों में, फिल्मों में चलती आई है। महाभारत में देखिए, रामायण में देखिए, तो ये थीम पर काफ़ी फिल्में भी बनी हैं। उनमें से एक थी उन्नीस सौ सत्तावन में आई हुई Do Roti. Do Roti में एक नौजवान है, बड़ा आदर्शवादी, छोटे से गांव में स्कूल में बच्चों को पढ़ाता है। उसकी आमदनी क्या है वो हमें किसी को पता नहीं है। ये ज़रूर बात है कि उसका जो बहनोई जो है, जीजा जी, वो बड़ा चलता पुर्जा है, कुछ न कुछ व्यापार करता रहता है और पैसा बनाता है और शायद उसी के ऊपर घर चलता है। निरूपा रॉय बगल वाली पड़ोस की लड़की है और ये जो अपना हीरो जो है वो बलराज साहनी है। तब बलराज साहनी छोटे लगते थे, हैंडसम तो थे ही, निरूपा रॉय भी बहुत अच्छी लगती है, तो वो दोनों की जोड़ी थी। जो उनका बहनोई जो था जीजा जी, वो थे कन्हैया लाल, सुपर एक्टर। और बाकी सब थोड़े बहुत इधर के उधर के कैरेक्टर थे। हाँ, नाना पलशीकर थे, वो भी अच्छे एक्टर थे, वो निरूपा रॉय के बाप बनते हैं। और उसमें जॉनी वॉकर है। जॉनी वॉकर वैसे कॉमेडियन था, मगर कभी-कभी कुछ फिल्मों में उसने थोड़ा बहुत नेगेटिव रोल भी किया है। ये मुझे ठीक से याद नहीं था, मगर इस फिल्म में उसका रोल काफ़ी नेगेटिव है। मगर फिर भी आपको उसके ऊपर गुस्सा नहीं आता, उसके ऊपर हमें नफ़रत नहीं होती, क्योंकि उसका कुछ रोल ही ऐसा होता है। तो ये जॉनी वॉकर है, बलराज साहनी है, आ, अपनी निरूपा रॉय है और नाना पलशीकर है और एक बहुत अच्छा एक्टर नाजिर हुसैन है। नाजिर हुसैन तो कैरेक्टर एक्टिंग में क्या क्या लाजवाब एक्टिंग करते थे। वो भले दिलीप कुमार के ससुर हों फिल्म राम और श्याम में, या फिर आ, आ, मैं नशे में हूँ फिल्म में वो राज कपूर के दादा हो, कुछ भी, कोई भी एक्टिंग हो, कोई भी किरदार हो, बहुत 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 अच्छी तरह निभा सकते थे। इस फिल्म में भी उन्होंने बहुत अच्छी एक्टिंग की है। वो बनते हैं बलराज साहनी के मित्र, बहुत जिगर जान मित्र, दोनों की दोस्ती का कोई मोल नहीं है। और इस फिल्म में एक बड़ा ही अजीब कैरेक्टर है, मैं तो पहले पहचान नहीं सका, मैंने बोला ये कौन है। बड़ा, जैसे कहते हैं ना कि विम्जिकल रोल है महमूद का। महमूद ने बहुत अच्छी एक्टिंग की है, बहुत अलग सी एक्टिंग की है, वो पगला बनता है, क्या बात है। और वो वो जो पूरा माहौल जमाता है ना, वो बहुत अच्छा है। तो मैं कहानी तो खैर कहानी है, कोई उसमें ख़ास है नहीं। आ, अच्छे लोग हैं, बुरे लोग हैं, आपस में चलती है उनकी, संघर्ष होता है, फिर अच्छे का विजय होता है और बुरे का बुरे की हार होती है। तो वो फिल्म कहानी तो खैर ठीक है, मगर ड्रामा के लिए, महमूद की छोटी मोटी एक्टिंग के लिए, नाजिर हुसैन और बलराज साहनी की दोस्ती के लिए, निरूपा रॉय के लिए और पूरी फिल्म का माहौल के लिए ये ज़रूर देखनी है आपको Do Roti. संगीत बड़े, मुझे बड़ा ताज्जुब हुआ, रोशन का म्यूज़िक था और खुमार बाराबंकवी ने गाने लिखे थे, मगर कोई ख़ास दम नहीं था। एक दो गाने कुछ शायद ठीक थे, बाकी वेरी सरप्राइज। और उसके बाद दो साल के बाद बरसात की रात आई और फिर रोशन ने क्या धमाका कर दिया था, याद है ना? तो फिर रोटी देखें, Do Roti, एक नहीं दो, ठीक है, बाय बाय।